तो दोस्तों आप देख सकते हो इस स्कूटी में चाबी इसकी ऑफ है, पर फिर भी वो सेल्फ चले जा रहा है। ठीक है, तो इसकी रिले शॉर्ट हो गई है, हम आज इसको ही रिपेयर करेंगे। Hello friend, welcome to technical work. दोस्तों मैं हूं राकेश, तो चलिए वीडियो शुरू। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो गाड़ी का सेल्फ खुद ब खुद चल रहा है और इसकी चाबी जो ऑफ है, हार्न भी नहीं चल रहा है, आप देख सकते हो। एक्चुअली में इसे फॉल्ट क्या है, इसकी जो सेल्फ की रिले होती है वो शॉर्ट हो गई होती है। अब मैं बैटरी की तार छोड़ रहा हूँ, चला रहा हूँ, देख देख सकते हो आप सेल्फ चल रहा है। तो सबसे पहले हम बैट इसका रिले का कवर खोल लेते हैं और रिले को बाहर निकाल लेते हैं। इसको self relay बोलते हैं। तो दोस्तों ये ख़राब हो गई होती है हमारी, तो इसको रिपेयर करते हैं। यहाँ से कट लगा के इसको पूरा बाहर निकाल लेंगे। इसकी कॉइल होती है अंदर, ऐसे हमारा इंडिकेटर फ्लैशर होता है उसी तरह की होती है ये भी। दोस्तों की जैसे आप देख रहे हो हमारी रिले जो खुल गई है और आप देख सकते हो इसमें कॉइल सी है एक। इसमें दो पॉइंट होते हैं जो आपस में करंट जाने की वजह से वो टच होते हैं और उसकी वजह से सेल्फ जो चलता है। तो दोस्तों ये पॉइंट दिख रहा है जो आपको, मैं आपको दिखाता हूँ। इन दोनों पॉइंट को आपको साफ करना है रेक मार से। दोस्तों आप कैमरे में पता नहीं आपको दिखेगा कि नहीं दिखेगा, मैं आपको दिखा देता हूँ। दोस्तों ये ये ऊपर नीचे हो रहा है ना, इसके अंदर दो पॉइंट होते हैं, इसके अंदर दो पॉइंट होते हैं। तो इसको दोस्तों रेक मार से अच्छी तरह दोनों को साफ करना है, मैं आपको करके दिखाता हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले हम सैंड पेपर ले लेते हैं। दोस्तों ये हमारा सैंड पेपर रहा, इसे रेक मार भी बोलते हैं। तो इसको इस तरीके से काट लेंगे दोस्तों। काटने के बाद इसके दोस्तों जो पॉइंट है अंदर, जो उसके आपस में पॉइंट टच होते हैं, ये उसमें डाल के इसको पूरा अच्छी तरह जो उसके ऊपर कार्बन आया होता है पूरा अच्छी तरह से साफ़ करेंगे। हल्का सा ऊपर से प्रेस करके रखना है दोस्तों उसको, दोनों साइड ऊपर और नीचे दोनों साइड इसका कार्बन जो है हम निकाल लेंगे अच्छी तरह। तो उसके बाद ये दोस्तों आपकी 90% जो है रिले आपकी ठीक हो जाएगी।
तो दोस्तों आप ये देख सकते हो मेरे पास सैंड पेपर, बिल्कुल आपको डेढ़ सौ नंबर लेना है बारीक वाला। उसके बाद भी अगर दोस्तों आपको रिले नहीं ठीक होती है, आपकी रिले नहीं ठीक होती है, तो आप एक काम करें, उसको चेंज कर दें, नहीं डाल दें। दोस्तों 90 परसेंट तो ये चांस होता है कि ये ठीक हो जाती है, बस इस पर थोड़ा सा कार्बन आया होता है, ये उसकी वजह, ये इस वजह से होता है। हम चलते चलते कभी कभी क्या होता है कि डबल सेल्फ लगा देते हैं, तो उसकी वजह से ये प्रॉब्लम आती है, इसमें कॉइल हीट हो जाती है, उसकी वजह से आती है। तो दोस्तों आप साफ़ कर लें इसको, अगर साफ़ करने से आपका कार्बन चला जाता है तो रिले ठीक हो जाती है तो ठीक है, अगर रिले आपकी नहीं ठीक होती है तो आप इसे नहीं डाल सकते हो। तो होपफुली दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी मेरी। तो अगर आपको वीडियो मेरी पसंद आई प्लीज़ लाइक कर दें, शेयर कर दें और कमेंट कर दीजिए। तो दोस्तों हमने साफ़ कर दिया हुआ है ये, और साफ़ करके हम अब स्कूटी पे लगा के इसको चेक करते हैं। तो दोस्तों आप ये देख सकते हो कि ये हीरो कंपनी की रिले है, मैस्ट्रो और प्लेजर में लगती है, पैशन प्रो वाली। तो ये सेम होती है, एक्टिवा में भी, एक्टिवा में भी ये चलती है।
तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दें, शेयर कर दें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें।